अस्सलाम वालेकुम, I hope आप सारे लोग खैरियत से होंगे। आज के इस लेक्चर के अंदर हम canva के editor का जो overview है, डैशबोर्ड है, उसकी तरफ जाएंगे और उसको देखेंगे और उसके अंदर जो भी ऑप्शंस हैं उनके अबाउट मैं आपको बताऊंगा, राइट। तो हम चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर ये सारा कुछ देखने के लिए। तो हम आ चुके हैं लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर। अब यहाँ पे ये वाले ऑप्शंस तो मैंने आप लोगों को डायरेक्टली एक्सप्लेन कर दिए थे, राइट। लेकिन आज जो हम बात करने जा रहे हैं वो canva editor की बात करने जा रहे हैं। अब उस editor को हम कहाँ से एक्सेस करेंगे, जो कि मेन फीचर है canva का, और जितने भी डिज़ाइनिंग्स और एडिट्स होंगे वो वहीं पे होंगे। तो हम सिंपली उसको एक्सेस करने के लिए यहाँ से हम किसी भी उस पर क्लिक कर सकते हैं, राइट। इसके अलावा कस्टमाइज साइज़ पे क्लिक करके यहाँ पे साइज़ दे के क्रिएट करेंगे तो भी हमें editor खुल जाएगा। अगर हम यहाँ टेम्पलेट्स पे आके किसी टेम्पलेट को चूज़ करते हैं तो तब भी क्या हो जाएगा, वहाँ पे हमारे पास editor ओपन हो जाएगा। Let's suppose मैं इसको एडिट करता हूँ, इस टेम्पलेट को मैं एडिट करता हूँ, तो यहाँ पे देखें हमारे पास कंप्लीट जो है डैशबोर्ड नज़र आ चुका है। ये editor का डैशबोर्ड है। ये वाले ऑप्शंस को हम आज डिस्कस करेंगे कि इनका क्या मतलब है। तो बेसिकली यहाँ पे हमारे पास सबसे पहला ऑप्शन है फाइल का। इसके अंदर कुछ ऑप्शन आपको मिल जाते हैं जिसके अंदर आप इस कैनवस के अंदर आ, कुछ चेंजेस ला सकते हैं, कुछ ऑप्शंस शो करवा सकते हैं, कुछ ऑप्शंस हाइड कर सकते हैं। Let's suppose यहाँ पे मैं रूलर्स गाइड को शो करवाना चाह रहा हूँ, तो इस तरह से यहाँ पे देखें मैं उसको शो करवा सकता हूँ। इसके अलावा यहाँ पे और काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, import file, create new design, find and replace text. Let's suppose मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मैं कहता हूँ कि यहाँ पे डेली को फाइंड करना है और उसकी जगह पे रिप्लेस कर देना है एहसान, ठीक है। तो यहाँ पे देखें उसकी जगह पे, तो जब आप बड़े डिज़ाइंस क्रिएट करेंगे तो फिर एक ही टाइम में आप सबको इस तरह से अगर कोई भी वर्ड आपको रिप्लेस करना है तो कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे और आप फोल्डर्स बना सकते हैं, कमेंट्स देख सकते हैं, वर्जन हिस्ट्री देख सकते हैं, मेक अ कॉपी, डाउनलोड कर सकते हैं डिज़ाइन को। तो ये बेसिक बेसिक से ऑप्शंस हैं, राइट। उसके अलावा यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन है रीसाइज़ का। अब let's suppose ये वाला जो डिज़ाइन है वो five hundred by five hundred का है, लेकिन हमें इसको रीसाइज़ करना है three hundred by three hundred के अंदर। तो ये क्या इस ऑप्शन से हम इसको कर सकेंगे, लेकिन ये प्रो वर्जन के अंदर अवेलेबल है, राइट। उसके अलावा यहाँ पे हमारे पास दो और ऑप्शंस हैं, अंडू और रीडू। Let's suppose अगर यहाँ पे हमने ये जैसे चेंज किया तो अब मैं इसको ख़त्म करके प्रीवियसली दोबारा लेके आना चाह रहा हूँ तो सिंपल इस पर क्लिक करूँगा। अगर ये मेरे से गलती से हो गया तो फिर मैं इसको वापस इस तरह से रीडू कर दूँगा, राइट। तो ये ऑप्शंस हैं। उसके अलावा ये एक इंडिकेशन है कि आपके डिज़ाइन में जो चेंजेस आपने किए हैं वो सेव हो चुकी हैं या नहीं हो चुकी है, राइट। उसके अलावा यहाँ पे आप इस डिज़ाइन को नाम दे सकते हैं। Let's suppose मैं यहाँ पे इस तरह से दे सकता हूँ नाम इस डिज़ाइन को। उसके अलावा यहाँ पे फिर अगेन आप क्लिक करोगे तो प्राइसिंग पे पहुँच जाओगे, अपना प्लान अपग्रेड करने के काबिल हो जाएंगे। अगर इस डिज़ाइन को आप चाहते हैं कि कोई और भी एक्सेस कर पाए, आपका टीम मेंबर या आपका जो है स्टूडेंट कोई भी, तो यहाँ पे आप उसको ऐड कर सकते हैं, वो इस डिज़ाइन को एडिट कर सकेगा और इसको डाउनलोड कर सकेगा। उसके अलावा यहाँ पे शेयर का ऑप्शन है, यहाँ से हम इसको क्या कर सकते हैं, इस डिज़ाइन को जो हमने बनाया है इसको डाउनलोड कर सकते हैं, डायरेक्टली शेयर कर सकते हैं सोशल मीडिया के ऊपर, या फिर यहाँ पे हम इसका लिंक जनरेट करके किसी को लिंक भेज सकते हैं, उसके ज़रिए ये वो अपने Canva अकाउंट से इस डिज़ाइन को एक्सेस कर पाएगा, राइट। तो ये कुछ ऑप्शंस थे। उसके बाद हम आ जाते हैं लेफ़्ट साइड के ऊपर यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारे पास सबसे जो पहला ऑप्शन है वो है टेम्पलेट्स। अब यहाँ पे जितने भी टेम्पलेट्स नज़र आ रही हैं वो इसी साइज़ की नज़र आ रही हैं। अगर मैं लोगो का एडिटर खोलूँगा तो लोगो के सारे टेम्पलेट्स नज़र आएंगे, राइट। तो यहाँ पे आप स्पेसिफिक सर्च भी कर सकते हैं। Let's suppose मैं सर्च करता हूँ सन, ठीक है, तो हमारे पास उसी तरह की टेम्पलेट्स आ जाएंगे जिनको आप एडिट कर सकते हैं। Let's suppose मैं इसको एडिट करना चाह रहा हूँ, मैंने क्लिक किया और यहाँ पे देखें अब मैं इसको एडिट कर सकता हूँ, ठीक है। आ, इसी तरह यहाँ पे कुछ हमारे पास जो हैं वो हैं फिल्टर्स हैं। अगर मैं चाह रहा हूँ कि सिर्फ येलो कलर के अंदर शो हो मुझे इमेजेस, तो देखें सारी येलो वाली शो हो गई हैं। अगर मैं चाहता हूँ ग्रीन वाली शो हो तो यहाँ पे देखें ग्रीन जितने भी हैं वो वाली शो हो गई हैं। तो ये है टेम्पलेट का ऑप्शन। उसके बाद है एलिमेंट्स का ऑप्शन। Let's suppose इस डिज़ाइन के अंदर मैं कोई भी एलिमेंट यूज़ करना चाह रहा हूँ, कोई लाइन, शेप, डॉट्स या कोई भी और एलिमेंट, यहाँ पे काफ़ी सारे एनिमेशन, गिफ्ट, फोटोज़, वीडियोज़ और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं जिनको आप क्या कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं अपने डिज़ाइन के अंदर। Let's suppose मैं इसको यूज़ करना चाह रहा हूँ तो यहाँ पे देखिए ये हमारे पास आ गया। इसको मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे देखें इसको जहाँ पे भी मैं यूज़ करना चाह रहा हूँ इसको यहाँ पे इस तरह से यूज़ कर सकता हूँ। फिर इसको जैसे मैंने यूज़ किया तो यहाँ पे इसके रेलिवेंट और ऑप्शंस आ गए। आप इसको एनिमेट कर सकते हैं। Let's suppose यहाँ पे देखें आप इसको इस तरह से डिफरेंट एनिमेशंस दे सकते हैं, फ्लिप कर सकते हैं, क्रॉप कर सकते हैं, इसकी पोजीशन सेट कर सकते हैं, इसकी ओपेसिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं इस तरह से। तो हर एलिमेंट की यहाँ पे मज़ीद आपको सेटिंग्स मिल जाएंगी। उसके अलावा इसके ऊपर लिंक लगा सकते हैं, कोई इस पर क्लिक करे तो वो उस लिंक पे रीडायरेक्ट हो जाए। तो ये वाले सारे ऑप्शंस आपको यहाँ से मिल जाएंगे। तो ये है एलिमेंट का ऑप्शन, इसके अंदर काफ़ी सारे एलिमेंट्स मिल जाएंगे जिनको हम फ्यूचर में चल के यूज़ करेंगे। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे अपलोड्स, आप अपने लैपटॉप या इंस्टाग्राम या किसी भी सोशल मीडिया से इमेजेस अपलोड कर सकते हैं ये इस अपने प्रोजेक्ट के अंदर यूज़ करने के लिए। Let's suppose मैंने यहाँ पे अपलोड करता हूँ, ये मेरे पास एक लोगो है जिसको मैं let's suppose मैं अपने डिज़ाइन के अंदर यूज़ करना चाह रहा हूँ। तो मैंने सिंपल ये अपलोड कर दिया और मैंने इस पर क्लिक किया तो अब मैं इसको अपने डिज़ाइन के अंदर यूज़ कर सकता हूँ। ये मैं रैंडमली इमेजेस यूज़ कर रहा हूँ। फ्यूचर में चल के हम प्रोफेशनली एक बिल्कुल डिटेल के अंदर हम ये काम करेंगे। अभी जस्ट मैं आपको सिर्फ ऑप्शंस की how now दे रहा हूँ। उसके अलावा यहाँ पे टेक्स्ट है और बहुत सारे फ़ॉन्ट्स, हर तरह के फ़ॉन्ट्स यहाँ पे मौजूद हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो अपने डिज़ाइन के ऊपर। Let's suppose यहाँ पे हमारे पास नियॉन की तरह का, अच्छा ये प्रो फीचर, ये प्रो के अंदर है जिनके ऊपर ये क्राउन लगा हुआ है, ये प्रो वाले फ़ॉन्ट्स हैं या प्रो वाली चीज़ें हैं, उनको आप प्रो वर्जन में ही यूज़ कर पाएंगे। Let's suppose ये एक टेक्स्ट है, इसको मैं यूज़ करना चाह रहा हूँ अपने डिज़ाइन के अंदर, तो यहाँ पे देखिए मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ, राइट। तो यहाँ पे आपको हर तरह का टेक्स्ट मिल जाएगा, हर तरह का फ़ॉन्ट स्टाइल मिल जाएगा और बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, राइट। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास प्रोजेक्ट्स हैं, जो प्रोजेक्ट्स हमने कंप्लीट कर लिए हैं, या जैसे ये हम डिज़ाइन कर रहे थे वो देखें यहाँ पे शो हो चुका है, और जितने भी फोल्डर्स वगैरह डिज़ाइंस हैं वो सारे आपको यहाँ पे नज़र आ जाएंगे। इसके अलावा आप मोर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे और काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। अगर आप स्टॉक इमेजेस को एक्सेस करना चाह रहे हैं तो यहाँ से देखें लेके आ सकते हैं। उसके अलावा ऑडियो अगर आप एक्सेस करना चाह रहे हैं तो ये देखें यहाँ पे आ गया है। बैकग्राउंड्स, यहाँ पे देखें डिफरेंट तरह के बैकग्राउंड्स हैं। अगर मैं इनको डिलीट कर दूँ और इसको भी मैं डिलीट कर दूँ तो यहाँ पे देखें यहाँ पे डिफरेंट बैकग्राउंड्स हैं, इनको आप इस तरह से बैकग्राउंड्स को सेटअप कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे और वीडियो स्टाइल्स, चार्ट्स और यहाँ पे और बहुत सारे क्यू आर कोड और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं। तो I hope आपको canva का editor का जो टूर है वो पसंद आया होगा, आपको समझ आई होगी कि क्या कौन कौन से ऑप्शंस मौजूद हैं canva के editor के अंदर और उनको आप किस किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। ये तो बेसिक से वो थे, आगे चल के मज़ीद इन पे जब हम प्रैक्टिकल काम करेंगे तो आपको मज़ीद चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Till then keep learning, keep exploring. Subscribe कर लें, लाइक कर दें वीडियो को अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। अल्लाह हाफिज़।